हेलो गाइस, Purnima's Kitchen में आप सबका स्वागत है। मैं पूर्णिमा आप सबको जोहार। तो चलिए आज हम बनाएंगे मैदा से खस्ते वाली मठरी। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी रेसिपी होती है दोस्तों। तो हमने लगभग तीन कटोरा मैदा लिया है, एक कटोरा हमने सूजी लिया है। सूजी डालना बहुत ज़रूरी है, तभी खस्ता बनेगी दोस्तों। छोटा कटोरा से हमने घी लिया है, कलौंजी लिया है और सादा तेल लिया है दोस्तों। कड़ी पत्ता हम काट कर डालेंगे। स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे दोस्तों। थोड़ी सी हम चीनी डालेंगे। रिफाइन ऑयल एक चम्मच हम डालेंगे और अच्छी तरह से मैश कर लेंगे दोस्तों। मैश उसे अच्छी तरह से करना है ताकि डो तैयार हो सके, तो खस्ता बहुत ही अच्छी तरह से बनेगी दोस्तों। देखिए इस तरह से हमने सभी मैदा को अच्छी तरह से डो तैयार कर लिया है। ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही खस्ता बनता है ये रेसिपी। तो हमने सभी को छोटे-छोटे लोया करके इस तरह से गोल बनाकर बेल लिया है और उसे पराठा शेप देकर हम इसे तीन कोरिया शेप देकर काटेंगे दोस्तों। तो देखिए इस तरह से फोल्ड करना है। सभी को फोल्ड करने के बाद इसे बीचों बीच काट देना है और चम्मच से छेदा करना है ताकि खस्ता बन सके। और इस तरह से काट कर हम निकाल लेंगे दोस्तों। आप इस तरह से मठरी बनाओगे तो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और बहुत दिन तक ये लगभग दो तीन महीना टिकने वाली ये खस्ता पापड़ है दोस्तों। तो सभी को हम अच्छी तरह से तेल में तलेंगे। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों। बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और मेरे चैनल में इसी तरह बने रहिए और सपोर्ट करिएगा दोस्तों। तो देखिए हमने पापड़ को इस तरह से अच्छी तरह से उलट पलट कर चलाते रहेंगे ताकि ये हल्की ब्राउन हो सके और बहुत ही खस्ता और बहुत ही टेस्टी होती है दोस्तों। तो देखिए इस तरह से हमने सभी को तलकर निकाल लेंगे। और बहुत ही क्रंची और खस्ता देखिए बना हुआ है। तो आप इस तरह से अपने अपने घरों में बना सकते हैं दोस्तों। देखिए बहुत ही क्रिस्पी है। मेरे चैनल बने रहिए दोस्तों। धन्यवाद।